अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ANAYA'S KITCHEN। ANAYA'S KITCHEN में आज मैं आप लोगों के लिए बड़ा डिफरेंट मीठा लेकर आई हूँ। ये है फिरनी के साथ shahi tukray। इसके लिए मैंने एक लीटर दूध लिया है, जिसको मैंने बॉईल कर लिया है। ये देखें, और अभी ये बॉईल होगी, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा थिक करूँगी। तकरीबन ये तीन चौथाई रह जाएगा पक पक के दूध। ये देखिए बॉयल आ गया इसके अंदर। अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। अभी मैंने इसके अंदर कुछ भी शामिल नहीं किया। जब दूध थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो ये देखें दूध गाढ़ा हो गया। तो अब मैं इसके अंदर ये देखें चावल है, इसको मैंने तीन चार घंटे पहले ही सोख के रखा हुआ था। ये देखिए वन फोर्थ कप जो है मैंने चावल लिया। कोई सा भी आप चावल ले सकते हैं, बस सेला चावल ना हो। अच्छा सोख होगा पानी के अंदर तो ये ग्राइंड भी अच्छा हो जाएगा। इसके अंदर ये देखिए तीन अदद इलायचियाँ मैं डाल के इसी के अंदर ग्राइंड कर रही हूँ। ये देखिए हमारा ये अच्छा सा बहुत बारीक सा पेस्ट ही बना है, क्योंकि ये फिरनी है तो इसमें थोड़ा चावल बिल्कुल बारीक नहीं होंगे, खीर के बिल्कुल बारीक होते हैं। ये देखें अब मैंने ये दूध के अंदर शामिल कर दिया। अब हम इसके अंदर मुस्तकिल चमचा चलाते रहेंगे क्योंकि चावल फ़ौरन बैठ जाते हैं। और ये इलायचियाँ जब अपना अच्छा अरोमा दे देंगी तो फिर मैं इसको डिस्कार्ड कर दूँगी। ये देखें अभी मैंने इसके अंदर चीनी वगैरह कुछ भी शामिल नहीं करी है। ये देखें पक पक के ये देखें चावल हमारा पकने लग गया है। ये देखें कच्चापन इसका ख़त्म हो गया है। अभी हमने इसके अंदर कुछ भी नहीं शामिल किया क्योंकि जैसे ही अगर हम चीनी वगैरह इसके अंदर डाल देंगे तो वो बैठने लगता है। इससे खीर का और फिरनी का जायका बिल्कुल ख़राब हो जाता है अगर ये ज़रा सा भी नीचे लग गया। ये देखें थिक हो गया हमारा। अब मुझे फिरनी इतनी गाढ़ी रखनी है जितनी गाढ़ी आपको रखनी हो, क्योंकि ये जब हम शाही टुकड़ों के साथ शामिल करेंगे तो वो ब्रेड फ़ौरन दूध या पानी फ़ौरन सोख कर लेती है, तो हम इतनी ही थिक रखेंगे। अब जो है इसके अंदर मैं चीनी और जो मुझे खोया या मावा वगैरह डालना होगा वो मैं शामिल करूँगी। शुगर आपके ऊपर डिपेंड करती है, मैं तकरीबन फोर टेबल स्पून शामिल करूँगी। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप ज़्यादा कर सकते हो और आप कम चाहते हैं तो आप कम रख सकते हैं। ये देखें तकरीबन फोर टेबल स्पून मैंने इसके अंदर चीनी शामिल करी है। अब हम इसको मुस्तकिल चमचा चलाएंगे क्योंकि वरना चीनी डालने से ही मीठा हमारा फ़ौरन बैठने लगेगा। ये देखें ये मावा है मैंने लिया है, यानी खोया आधी प्याली है, उसके अंदर शामिल कर रही हूँ मैं। कोई भी आप शामिल कर सकते हैं, अगर आपके पास कलाकंद वगैरह कुछ भी हो, बर्फ़ी, वो भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये देखें अच्छा सा हम इसको पकाएंगे ताकि हमारा खोया वगैरह मेल्ट हो जाए। इधर जो है मैं शीरा तैयार कर लेती हूँ। ये एक कप मैंने चीनी लिया और एक कप ही मैंने पानी लिया है। अभी हम शाही टुकड़ों की ब्रेड रेडी कर देंगे। और शीरा हम ऐसा बनाएंगे कि हमें ना एक तार ना दो तार का चाहिए, बस शीरा हमारा गाढ़ा होना चाहिए।
ये देखिए मुस्तकिल हमें चमचा चलाना ताकि हमारी चीनी डिज़ोल्व हो जाए। ये देखिए मैंने इसके अंदर दो इलायची डाली है। चमचा हम चलाते रहेंगे क्योंकि चीनी वरना हमारी बैठी रहती है, घुलती नहीं है। ये देखिए हल्की हल्की घुल रही है। ब्रेड जो है मैं शाही टुकड़ों की ब्रेड रेडी कर रही हूँ। तकरीबन चार स्लाइस लिए मैंने और ये छोटी सी ब्रेड का टुकड़ा मैं घी, ये मैं घी लिया है मैंने, ऑयल नहीं लिया। आप चाहें तो ऑयल ले सकते हैं लेकिन घी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। मीठा वगैरह घी में ही अच्छा बनता है। ये देखें ब्रेड मैंने डाल के चेक कर लिया था और हम जब ब्रेड डालेंगे तो उसको सेंटर से ज़रूर प्रेस करेंगे क्योंकि सेंटर हमारे वाइट रह जाते हैं, साइड हमारे पक जाते हैं। तो थोड़ा थोड़ा हम सेंटर को दबाते भी रहेंगे ताकि ब्रेड हमारी इक्वल फ्राई हो जाए। गरम तेल में हम शामिल करेंगे, ठंडे में बिल्कुल नहीं डालेंगे वरना जो है ना ब्रेड हमारा सारा घी सोख लेगी। ये देखें इसको मैं प्रेस करती जा रही हूँ कि सब तरफ से हमारा पक जाए। ये देखें अच्छा सा हमारा फ्राई हो गया, ब्राउन कलर हो गया जो शाही टुकड़ों का होता है। अब हम इसको निकाल लेंगे। अब मैं शीरा देखती हूँ कि शीरा हमारा कहाँ तक पहुँचा है। ये देखिए तमाम ब्रेड हमारी रेडी हो गई है और इसके लिए मैंने तकरीबन एक प्याली सेवइयाँ ली है और जो हमारा जो ब्रेड का घी बचा है उसी के अंदर मैं इसको फ्राई कर लूँगी लाइट सा। एक प्याली सेवइयाँ हैं। अच्छा सा हमें इसको घी के अंदर मिक्स करना है। घी ज़्यादा नहीं है, तकरीबन टू टेबल स्पून घी था इसके अंदर। बहुत डिफरेंट स्टाइल का ये shahi tukray हैं, ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोग को बहुत ही पसंद आएंगे। अब ये देखें जो हमने शीरा बना ली थी उसमें मैं ब्रेड को सोक करूँगी। तकरीबन एक मिनट के लिए मैं छोड़ दूँगी ताकि वो अच्छा शीरा इसके अंदर आ जाए। अब हम इसको अलग से निकाल के प्लेट में रख देंगे। तमाम ब्रेड ऐसे ही मैं कर लूँगी वन बाय वन।
अभी जो हमारा बाकी शीरा जो हमारा बचा है उसके अंदर हम तमाम सेवइयाँ शामिल कर देंगे। ये देखें इलायची मैंने बाहर निकाल दी है। ये तमाम सेवइयाँ जो है ये गरम गरम है, इसी और इसी शीरे में हम शामिल कर देंगे। और ये देखें इस शीरे को अब मैं इसको हल्की आंच पे रख दूँगी ताकि ये सेवइयाँ हमारी शीरे में अच्छी सी पक जाए। और ये हमारा एक प्याली जो है वो खोया है, इसको हम मेल्ट करेंगे ताकि हम शाही टुकड़ों पे अच्छी सी इसकी लेयर लगाएंगे। अच्छा सा इसको हम मेल्ट करेंगे कि ये थोड़ा सा पिघल जाए ताकि ब्रेड पे स्प्रेड करने में हमें आसानी हो। अब ये देखें सेवइयाँ मैं, मैं कवर कर रही हूँ ताकि अच्छी सी ये शीरे को यानी इसके अंदर पी ले यानी। और ये देखें खोया हमारा हल्का हल्का मेल्ट हो रहा है। ये देखिए जो फिरनी है मैंने एक डिश ले ली है, स्क्वायर शेप की है। ये देखें एक लेयर मैंने फिरनी की इसके नीचे ही लगाई है, सबसे नीचे डिश में। अब इसके ऊपर हम ब्रेड के स्लाइस रखेंगे। ये चारों स्लाइस जो आप देख रहे हैं, ये चारों स्लाइस में इसमें रख दूंगी फिरनी पे। बिल्कुल ऐसे ही आप लोग इसकी लेयर लगाइएगा। ये देखिए जब हमने शीरे में सोक करी तो ये थोड़ी सी नरम हो गई है। अब ये देखें जो मैंने खोया मेल्ट किया था, ये देखें इसको मैं ब्रेड के ऊपर स्प्रेड करूँगी अच्छे से। तमाम ब्रेड पे हम स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए तमाम ब्रेड पे मैंने स्प्रेड कर दिया। बहुत यमी मज़ेदार ये मीठा है, इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। ऐसे shahi tukray आपने नहीं खाए होंगे। अब ये देखें जो सेवइयाँ हमने बना के रखी थी, घी वो जो शीरे के अंदर सोक करी थी हमने, अब वो इसकी लेयर लगाएंगे हम। ये देखें सेवइयाँ आप देख रहे हैं कि बिल्कुल खड़ी खड़ी हैं, बिल्कुल बहुत ज़्यादा वो नरम वाली नहीं है। इस बात का लाजमी ख्याल रखिएगा कि बिल्कुल हलवा ना हो जाए सेवइयाँ हमारी। ये देखें तमाम सेवइयों की लेयर भी मैंने इसके ऊपर स्प्रेड कर दी है। अब हमारी आखिरी लेयर जो है वो फिरनी की आएगी। ये देखें अच्छे से मैं सारी सेवइयाँ इसके ऊपर स्प्रेड कर रही हूँ।
ये देखें, बाकी जो फिरनी हमारी बची थी वो सारी मैं इसके ऊपर लेयर लगा रही हूँ। उसको भी हम इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे सही से। बहुत मज़ेदार मीठा है, इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखें, अब हम ये बादाम पिस्ता, चाहे तो आप काजू एज़ you like, आप इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैंने बादाम पिस्ते लिए हैं, इसके ऊपर मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ। ये देखें, ये देखें सेवैयाँ फिरनी shahi tukray हमारे बिल्कुल रेडी हैं, डिफरेंट स्टाइल के हैं। इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, ज़रूर बनाइएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी ये डिश। और कोई भी आपके घर ओकेजन हो, कोई भी दावत हो, कुछ भी हो, एक दिन पहले आप इसको रेडी कर लें या आप इसको एक दिन पहले रेडी कर सकते हैं। इस डिश की ये क्वालिटी है कि आप इसको एक दिन पहले तैयार करके रख दें फ्रिज में, और जब आपके मेहमान आए तो आप अगले दिन सर्व करें। ज़रूर बनाइएगा। अल्लाह हाफिज़।